दूसरा अध्याए दुर्गा पाठ का दूसरा शुरू करूँ अध्याए जिसके सुनने पढ़ने से सब संकट मिट जाए मेधा रिशी बोले तभी सुन राजन धर्द्यान भगवती देवी की कथा करे सबका कल्यान देव असूर भय युध अपारा मैशा सुर देतन सरदारा योधा बली इंदर से भिडियो लडियो वर्ष शत्रं ते नाफिर्यो देव सेना तभागी भाई मैशा सुर इंदरासन पाई देव ब्रह्मा सब करे पुकारा असूर राजन लियो चीन हमारा ब्रह्मा देवन संग पधारे आए विश्नु शंकर द्वारे कहा कथी भर नैनन कही कथा भर नैनन नीरा प्रभुद देत असूर बहुपीरा सुन शंकर विश्नु अकुलाए भमेतनी मन करोध बढ़ाए नैन भहे तरदेव के लाला मुखन ते निकलियो तेज विशाला तब तरदेव के अंगों से निकली तेज अपार जिनकी ज्वाला से हुआ उजवल सबसंसार सभी तेज इकजा मिल जाई अतू तेज बल परियो लखाई ताही तेज सो प्रक्टी नारी देख देव सभयो जुकारी शिवके तेज ने मुख उपजायो धरम तेज ने केश बनायो विश्नु तेज से बनी बजाए कुछ में चंदा तेज समाए नासिका तेज कुबेर ब ब्रह्म तेज परकाश फलाये रवी तेज ने हाथ बनाये तेज प्रजापती दात उपजाये शिरवन तेज वायू से पाये सब देवन जब तेज मिलाया शिवा ने दुर्गा नाम धराया अठास कर करजी जब दुर्गा आदबवानी सब देवन ने शक्तिये माता करके मा शुम्ब ने तिर्शूल चक्र विश्णू ने दीना अगनी से शक्ति और शंक वरंड से लीना धनुश बान तरकश वायू ने भीट चड़ाया सागर ने रतनों का मा को हार पहनाया सूर्य ने सब रोम किये रोशन माता के ब्रजदियां इंदर ने हाथ में जगदाता के एरा शेश नागने छतर माता की भेंट कीना वस्तरा भूशन नाना भांती देवन पहनाये रतन चड़ित मया के सिर पर मुकट सहाई दोहा आद भवानी ने सुनी देवन विने पकार असरों के सहार को हुई सिंग सवार रंचंडी ज्वाला बनी हाथ लिए हत्यार सब देमों ने मिल कभी कीनी जैजैकार चली सिंग चड दुर्गा भवानी देव सैन को साथ लिए सब हत्यार सजाए रंचे अती भियानक रूप किये मैशा सुराक्षष ने जब ये समचार उनका पाया लेकर असरों की सैना जल्दी रंभूमी में आया दोनों दल जब हुए सामने गबराते थे कुछ भाग गए कुछ हाँप रहे असरों के साथ करोडों हाती घोड़े सैना में आये देह के दल मैशा सुर का व्याकुल हो देवता घबराए रंचंडी ने दशो दिशाओं में वो हात फिलाए थे युद भूमी में लाखों दैतियों के सिर काट गिराए थ देवी सैना बाग उटी रह गई अकेली दुरगाही मैशा सुर सैना के सहीत ललकारता आगे बढ़ा तभी उस दुरगा अस्ट बुजी माने रंभूमी में लंबे सांस लिये श्वाश श्वाश में अंबा जी ने लाखों ही गण प्रगड किये बल्शाली गण बढ़े वो ललकार के देवी कहती थी लकडी के ढेरों को अगनी जैसे भसं बनाती है वैसे ही शक्ती की शक्ती दैते मिटाती जाती है सिंख चड़ी दुरगाने पल में दैतियों का सहार किया पुष्प देवों ने बरसाई माता का जैजैकार किया चमन जुश्रदा प्रेम से दुरगा पाठ को पढ़ता जाएगा दुखों सेवे रहेगा बचता मनवा अंशितफल पाएगा दोहा हुआ समापत दूसरा दुरगा पाठ अध्याय चमन भवानी की दैया सुख संपत्ती घर आई जैमा का ली तीसरा अध्याय दोहा चक्षुर नेनी जिसैना का सुनी जबी सहार क्रोधित होकर लड़ने को आप हुआ तया रिशी मेधा ने राजा सिफिर कहा सुनोत रित्या ध्याय की अबका था महा योद्धा चक्षुरता भिमान में गर्चता हुआ आया मैदान में वे सेना पतीम असुरों का वीर था चलाता महाशक्ती पर तीर था मगर तुर्गा ने तीर काटे सभी कई तीर देवी चलाए तब ही जब ही तीर तीरों से टकराते थे तो दिल शूर वीरों के घबर आते थे तब ही शक्ती ने अपनी शक्ती चला वेरत असुर का टुकडे टुकडे किया असुर देख बल मा का घबरा गया खडग हाथ ले लड़ने को आ गया किया वार गर्दन पे जब शेर की बड़े वेग से खडग मारी तभी बुझा शक्ती पर मारा तलवार को वे तलवार पर लाई मौत थी दैत्या को घेर कर उचल सिंग हाथी पे ही जा चड़ा वे माता का सिंग दैत्या से जा लड़ा जब ही लड़ते लड़ते गिरे पृत्वी पर भड़ी बदर काली तभी करोध कर असुर दल का सैना पती मार कर चली काली के रूप को धार कर गर्जती पवन रूप हलचल मचाती हुई असुर दल चमी पर सुलाती हुई लहू की वे नदियां बहाती हुई नए रूप अपने दिखाती हुई दोहा महा काली ने असुरों की जब सैना दीमार महिशा सुराया वहा रूप भैंसे का धार सवया गर्ज उसकी सुनकर लगे भागने गर्ण कई भाकतों के असुर ने सहारा खुरों से दबाकर कई पीस डाले लपेट अपनी पूंच में कईयों को मारा जमी आसमा को गर्ज से ह हिलाया पहाडों को सिंगों से उसने उखाड़ा शवाशों से बेहोश लाखों ही कीने लगे करने देवी के गण हाहा कारा विकल अपनी सैना को दुर्गा ने देखा चड़ी सिंग पर मार किलकार आई लिए शंक चक्र गदा पदम हातों वैतरे शूल पर साले तलवार आई किया रूप शक्ती ने चंडी का धारन वैदैतियों का करने थी सहार आई लिए बांद भैंसे को निजपाश में जट असुर ने वो भैंसे की दे पलटाई बिना शेर समुक लगा गरजने वो तो चंडी ने हाथों में परसा उठाया लगी काटने दैते के सिर को दुर्गा तो तज सिंग का रूप नर बनके आया जो नर रूप की माले गरदन उडाई तो गज रूप धारन किया बिल बिलाया लगा खैंचने शेर को सौंड से जब तो दुर्गा ने सौंड को काट गिराया कपट माया कर दैते ने रूप बदला लगा भैंसा बनके उपद्रव मच तरभी करोधित होकर जगत मात चंडी लगी नेतरों से अगनी बरसाने धमकते हुए मुक से प्रक्टिज वाला लगी अब असरों को ठीकाने लगाने उचल भैंसे की पीट पर जा चड़ी वे लगी पाउं से उसकी देह को दबाने दिया काट सर भैंसे का खड़क से जब त तरशूल जग दंबे ने हाथ लेकर महा दुस्ट का शीश धड़ से उड़ाया चली करोध से मैया ललकारती तब किया पल में दैतियों का सारा सफाया चमन पुश्प देवों ने मिलकर गिराया अपसराओं वे गंधरों ने राग गाया तरित्य अध्याई में है महिश्या स सुरसाहार चमन पड़े जो प्रेम से मिड़ते कस्ट उपार जैमा काली चोथा अध्याई आधी शक्ती ने जब किया महिशा सुरकानाश सभी देवता आ गए तब माता के पास मुख प्रसंसे माता के चड़नों में शीश जुकाई करने लगे वैस्तूती मीठे बेन सुनाई हम तेरे ही गुणगाते हैं चड़नों में शीश जुकाते हैं तेरी जै जै कार मनाते हैं जै जै अम्बे जै जगदंबे जै दुर्गा आद भवानी की जै जै शक्ती महरानी की जै अभेदान वरदानी की जै अस्ट बुजी कल्यानी की तुम महा तेज शक्ती शाली तुम ही हो अदबुत बलवाली तू रण चंडी तू महा काली तुम दासों की हो रखवाली हम तेर तेरे ही गुण गाते हैं। का है ग्यान तुझे अपनी शक्ती पर मान तुझे हर एकी पहचान तुझे हर दास का माता ध्यान तुझे हम तेरे ही गुण गाते हैं। तुझे अपनी शक्ती दे करके भवसागर से भी पार करे हम तेरे ही गुण गाते हैं। तुझे लोकी मेवास तेरा हर जीव है मैया दास तेरा गुण गाता जमी अकाश तेरा हम को भी है विश्वाश तेरा हम तेरे ही गुण गाते हैं। दुझे के कस्ट मिटा माता हर इकी आस पुझा माता हम और नहीं कुछ चाते हैं बस अपना दास बना माता हम तेरे ही गुण गाते हैं। तु दया करे तो मान भी हो दुनिया की कुछ पहचान भी हो बक्ती से पैदा ग्यान भी हो तु कृपा करे कल्यान भी हो हम तेरे ही गुण गाते हैं। देवों ने प्रेम पुकार करी मां अंबे जट प्रसन हुई दर्शन देकर जक्की जन्नी तब मधूरवानी से कहने लगी। मांगो वरदान जुमन भाए देवों ने कहा तब हर शाये जब भी हम प्रेम से याद करे मा देना दर्शन दिखलाए हम तेरे ही गुण गाते हैं। तब भदर काली ये बोल उड़ी तुम करोगे याद मुझे जब ही मैं संकड दूर करूं तब ही इतना कहकर अंतर ध्यान हुई तब जमन खुशी से सबने कहा हम जै जगतारनी भवानी मां हम तेरे ही गुण गाते हैं। हर समय तुम्हारे गुण गाए उसके दुख दर्द मिटा देना दर्शन अपना दिखला देना हम तेरे ही गुण गाते हैं। भगवती होवे आन सहाए मान इज्जत सुक संपती मिले चमन भरपूर दुरगा पाठी से कभी रहे न मैया दूर चमन की रक्षा सदा ही करो जगत महरानी जगदंबे महाकाली का चंडी आदभवानी जै महाकाली। सिद्ध कुंचिका स्त्रोथ सिद्ध कुंचिका स्त्रोथ बहुत गुप्त और देवताओं के लिए भी दुरलव है। ये देवी पारवती इसे अपने गुप्त अंकीतर हैं सियास गुप्त रखना चाहिए। ये उत्तम कुंचिका स्त्रोथ केवल पाठ के द्वारा मारन मोहन वशकरन स्तंबन वे उचाटन आदी उदेश्य को सिद्ध करता है। मंत्र जाव थानव का वद करने वाली और निशुम्ब का नाश करने वाली हे देवी तुम्हे नमसकार है। महादेव मेरे इस जाप को जागरित वे सिद्ध करों एम के रूप में स्रिष्टी स्वा रूपनी हरीम के रूप में जगत का पालन करने वाली और क्लीम के रूप में काम रूपनी वे समस्त ब्रम्हान की बीज रूपनी हे देवी तुम्हें नमस्कार है चामुंडा के रूप में चंड का नाश करने वाली और ये के रूप में तुम वर देने वाली हो विचे रूप में तुम सदैव ही निर्भेता देती हो इस तरह तुम एम, हरीम, क्लीम, चामुंडा ये विच इस मंतर का स्वर रूप हो धाम धीम धूम के रूप में धुर्जटी अर्थात शिव की तुम पत्नी हो वाम वीम वू रूप में तुम वानी की अधिस्टात्री हो क्राम क्रीम क्रूम रूप में कालिका देवी हो ही देवी शाम शीम शूम के रूप में मेरा कल्यान करो हुम हुम हुमकार्स्वरूपनी जम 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 नादिनी ब्राम भृम ब्रूम के रूप में हे कल्यान कारणी भैरवी भवानी तुम्हें पुन-पुन प्रणाम है इन सब को तोड़ो और दीप्त करो करो स्वाहा पाम पीम पुम रूप में तुम पारवती पूर्णा हो खाम खीम खुम के रूप में तुम खेचरी अर्थात अकास चारनी या हट योग की खेचरी मुद्रा हो साम सीम सुम रूप शब्चती देवी के मंतर को मेरे लिए सिद्ध करो ये कुंची का स्त्रोत मंतर को जगाने के लिए है इसे भक्ती हीन पूश्कों को नहीं देना चाहिए हे पारवती इसे गुप्त रखो हे देवी जो मिना सिद्ध गुंशी का स्रोत के सब्स्षति का पाठ करता है उस व्यक्ति को उसी तरह सिद्धी नहीं मिलती जैसे वन में रोना निरर्थक होता है जै मा कली